गरुन जब सिम्रन और मिक्की को जाने से रोब कर रखता है सिम्रन करुं को धक्का दे देती और करुं को मुसिवत में देखकर काश्वी सिम्रन को दो तीन चाटे मार देती काश्वी की बाते सुनकर मिक्की को सच पता चल जाता है जब मिक्की और सिमरंग को पोलिस आरेश्ट कर लेती है, काश्वी सिमरंग को उसके घर ले जाती है, जहां काश्वी सिमरंग की सास यानि कि जिस डॉक्टर ने काश्वी की डिलेवरी की थी उस डॉक्टर से मिलती है, वो डॉक्टर काश्वी को उसके सामने देखकर शॉक हो रोमिला मैमा को वार्ण करती है कि ये सब क्यों कहा करुन से हैं क्योंकि करुन काश्वी को बहुत ज़्यादा पसंद करता है और वो ये सब जब जान चाहेगा कि काश्वी ही उसकी माँ है तो आरजुन मैमा को उसकी लाइफ से निकाल देगा और जब वहाँ पर अधित्य के लिए इतना ज्यादा प्रोटेक्टीव होता दे काशवी के लिए केर दिखादा है। थब आधित्य की बाते सुनकर काशवी का गुस्त स्छा चांत हो जाती है जानना और सोचना तो यह होगा आपकी क्या काश्वी जान पाएगी सच क्या है और कब सामने आएगा मैमा और रोमिला का सच क्या आदित्य जान पाएगा काश्वी का पास्ट कब सामने आएगा कि करूं काश्वी का बेटा है या फिर मैमा ही हर बार जित्ती रहेगी देकेसी रियल में, सिर्फ टार प्लस पर